This video is for educational and knowledge purpose. Everything you will listen in this video is taken from the internet or any book or any documentary which is available for public. March 1988 को हत्या कर दी गई थी. नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रोहित और आप देख रहे हैं True Story हिंदी. उन्हें 180 के दसक में अपने गानों से लोगों की दिलों पर राज करने वाले सिंगर अमर सिंग चमकीला पंजाबी म्यूजिक दुनिया की सबसे पॉपूलर सितारा थे. उस दौर में चमकीला के ही सबसे ज़्यादा कैसेट्स रिकॉर्ड होते थे और बिकते भी थे. लगपक आठ सालों तक चमकीला ने पंजाबी म्यूजिक इंडुस्ट्री पर राज किया. इसके बाद आठ मार्च 1988 को चमकीला अलगाव वादियों की गोलियों का सिकार हो गया. चमकीला की दर्दनाग मौत ने हर किसी को हिला कर रख दिया था. उनका धनी राम से अमर सिंग चमकीला बनने का सफर काफी प्रभाव साली रहा. 21 जुलाई 1960 को लुधियाना के डुंगरी गाउं में जन में धनी राम को गरीवी की बज़य से कपड़ा फेक्टरी में काम करना पड़ा. 7 दिसंबर 1975 को महस्च 16 साल की उमर में ही धनी राम के साधी गुर्मेल कौर से हो गई थी. साधी के बाद उनके घर दो लड़किया पैदा हुई. हाला कि धनी राम का सपना कुछ और था. वो एक बड़ा सिंगर बनना चाहते थे. जब भी उनको समय मिलता, वो गाने लिखने लग जाता. उसे जरूरत थी तो एक उस्ताद की, जो उसे मिल भी किया. धनी राम के टैलेंट को देखकर उस्ताद ने उसे रख लिया और उसका गाना गाकर उस्ताद भी सुपर हिट हो गया. जिसके बाद खुद के लिखे गानों को धनी राम ने खुद गाना सुरू किया. और देखते ही देखते एक सुपर हिट सिंगर बन गया. उनके उस्ताद वो गायक सुरिंदर सिंदा ने धनी राम से खुश होकर उनका नाम अमर सिंग चमकिला रख दिया था 1977 के आज पास चमकिला का लिखा गाना सुरिंदर सिंदा ने गाया वो गाना सुपरिट हो गया यही से उसके किस्मत खुलनी शुरू हो गई फिर 1988 में टकुएते टकुआ नाम से एक एलबम आई चमकिला की पहली एलबम थी इस एलबम ने उन्हें कामियाबी के सिखर पर पहुँचा दिया उन्होंने इस एलबम में सुरिंदर सोनिया के साथ गाना गाया था उस समय एलबम से ज़्यादा कमाई पंजाब में लगने वा इसके बाद उन्होंने फिमल सिंगर अमर जोत कौर के साथ गाना सुरू किया और इन दोनों की जोड़ी को पंजाब में खूब पसंद किया जाने लगा चमकिला नहीं चाहता था कि उनकी जोरी तूटे इसलिए साधी सुदा होने के बावजूद चमकिला ने अमर जोत कौर से दूसरी साधी कर ली इन दोनों की जोड़ी ने कई सुपरेट गाने दिये अमर सिंग और अमर जोत कौर के गाये गाने वल्गर कैटेगरी में आने लगे जिसकी वज़े से आम जुबा तो उनके गानों को पसंद करते थे लेकिन उनका फिरोध भी होना शुरू हो गया प इसके बाद 1986 में चमकीला ने अलगावादियों से माफी मांगते हुए इस तरह के गाने से तौबा कर ली जिसके बाद चमकीला और अमर जोत कौर ने धार में गाने भी गाये चमकीला का क्रियेज ऐसा था कि उनके गाये गानों की वज़े से पंजावी फिल्म में हिट हो ज गई थी उसी वक्त जब चमकीला एक सो के लिए कनाडा गया था इस सो में वालिवड एक्टरेस स्री देवी भी मवजूद थी चमकीला ने स्टेच पर जब गाना गाया तो स्री देवी खुद को रोक नहीं सकी और उनके गाने पर नाचने लगी चमकीला की बढ़ती सोहरत क के बाद अब उन्हें फिरोती के लिए भी धंकी भरी चिठ्थिया आने लगी कईों को तो पैसे भी दिये गए चमकीला को मिलने वाली धंकियों की वज़े से उनके साथ ही कलाकार भी उनका साथ छोड़ने लगे फिलोर के पास महसंपुर गाउं में या 8 मार्च 1988 को के 47 से गोलियों की बोचार कर दी गई इस गोली बारी में पहले अमर जोत को और फिर अमर सिंग की मौत हो गई इसके साथ उनके ठोलक बजाने वाले वलदेव सिंग और एक और साथी हर्जीत सिंगिल की भी मौत हो गई पिटी आई को दिये गए एक इंटर्व्यू में चमकीले की स्टेश कॉडिनेटर मनकू ने बताया कि हमलावरों ने चमकीला की लास पर एक चिठी रखी और उसकी लास के पास भांगरा डालने लगे इस चिठी पर लिखा था कि हमने कहा था कि ऐसा मत कर लेकिन ये नहीं माना अमर सिंग चमकीला को मारने वाले कातिल कौन थे ये आज तक कोई नहीं जान पाया पुलिस ने इसे अलगावादियों की हरकत बता कर केस की तफ्तिश की लेकिन कुछ हाथ नहीं लगा हाला कि चमकीले के कतल के पीछे कई थियोरी है कुछ लोगों का कहना था कि चमकीले को मरवानों के पीछे अमर जोतकौर के घरवालों का हाथ था और वो ओनर किलिंग का मामला था क्योंकि चमकीला दलित थे और अमर जोतकौर जट सिख थी लेकिन चमकीले के मेनेजर कुलविंदर कुकी ने एक इंडर्वियू में बात का खंडन किया दोनों परिवारों के सहमती से ही अमर सिंग चमकीला और अमर जोत कौर की साधी हुई थी कुछ लोगों का मानना है कि चमकीला को असलेल गाने से वो अलगाववादी के निसाने पर आ गए वहीं कुछ लोगों का कहना है कि चमकीला मौत के गायक थे अपना कमपेलिशन खतम करने के लिए उन्हें मरवा दिया गया लेकिन आज तक पता नहीं चल पाया कि आखिरकार चमकीला की हत्या किस वज़े से की गई थी यानि कुल मिला कर ये बात है कि पंजाबी गाईकी का ऐसा सितारा जो ऐसा चमका की चमकीला हो गया और आखिरकार गोली की आवाजों ने इस कायक की गाईकी को हमेशा के लिए खामोस कर दिया